दीदी, आपका घर तो बहुत अच्छा लग रहा है। क्या बात है? लगता है आपके बेटे पैसा कुछ ज़्यादा ही कमाने लगे हैं।
अरे गुल्लू, क्यों मजाक कर रही हो? तुम्हें तो सब पता है, फिर भी ऐसी बात कर रही हो। हुँ? दीदी का मजाक उड़ा रही हो। मेरे नसीब में ऐसा घर कहाँ है?
अरे दीदी, हम मज़ाक कहाँ उड़ा रहे हैं? आलीशान बंगले में रहती हो, वही हमने बोल दिया है। हम मज़ाक कहाँ उड़ा रहे हैं? इतना अच्छा घर तो दीदी मेरा मुंबई में भी नहीं है, जितना अच्छा आपका है।
गुल्लू, पता है तुमको बेटा, अभी यहाँ गांव में बाढ़ आ गई थी, हमारे घर वर सब डूब गए थे, बहुत दिक्कत में फंस गए थे। अरे तो एक यहाँ के बहुत बड़े लोग हैं, तो हम ऐसे ही रास्ते रास्ते भटक रहे थे, तो उनने बोला कि आप हमारे घर में कुछ दिन रह लो, हम्म, और हमारा काम वाम करती रहना, जब तक तुम्हारा घर नहीं बन रहा है तो इसी में बनी रहो। सो उनके घर में रह रहे हैं, हमारा कोई घर वर नहीं है, जो था टूटा फूटा वो भी नदी ले गई, डूब गया नदी में। खाने के बर्तन तो बचे नहीं हैं, यहाँ खाने के लाले पड़े हैं, बंगला बनवा लेंगे भला हम। हुँ? तुम्हारी किस्मत अच्छी है गुल्लो, तो तुम्हें अच्छा घर मिल गया, बढ़िया है, सो आराम से रह रही हो मुंबई जैसे शहर में। हुँ? तुम्हें किस चीज़ का कष्ट?
हाँ दीदी, वो तो अपनी अपनी किस्मत है, जिसकी जहाँ ले जाए। वो तो कर्म का फल होता है, जिसके अच्छे कर्म होते हैं उसे अच्छी चीज़ मिलती है, जिसके कर्म बुरे होते हैं उसे बुरा ही मिलता है।
हाँ हो सकता है ऐसा भी हो, इस जन्म का तो पता नहीं, शायद उस जन्म में मैंने बुरे कर्म किए होंगे, तभी मुझे ये सब दिन देखने पड़ रहे हैं। लेकिन फिर भी कोई बात नहीं गुल्लू, ये तो कहते हैं ना, जिंदगी के लम्हे हैं, आते जाते रहते हैं, इनसे कभी घबराना नहीं चाहिए। और फिर कुछ पता नहीं होता किस्मत का, कब कहाँ पलट जाए।
हाँ देखो, ऐसे कहाँ किसी की किस्मत पलटती है, ऐसे पलटने लगे तो क्या पूछना है।
अरे अब क्या सोचना है गुल्लू, कहते नहीं है बहुत गई थोड़ी रही, अब कितनी जिंदगी बची है, अब इसके बारे में क्या सोचना है। राम भजन करो, हम्म, बस ये है कि अपने हाथ पैर चलाते रहो, यही बहुत है। भगवान खाने को दोनों टाइम दे रहा है, उतने में तुम्हारी दीदी खुश है, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है।
<laughs> ये बात तो सही है, आदत पड़ गई है ना आपकी गरीबी में जीने की। मुझे देखो, मैं कभी कभी जमी में पैर रखती हूँ, वरना हमेशा गाड़ी पे चलती हूँ। मैं तो कभी इतना ना झेल पाऊँ। वो तो मैंने सुना था आपकी प्रॉब्लम है, तो मैंने कहा चलो मिलाती हूँ दीदी से, वरना मुझे तो गाँव वाँव से बड़ी घिन आती है, मुझे कतई पसंद नहीं है ये सब।
गुल्लू बेटा मेरी बात सुनो, अभी चार दिन से तुम मुंबई में रहने लगी तो ऐसी बातें करने लगी। बेटा तुम गांव में ही पैदा हुई हो, हैं? गांव में पली बड़ी, गांव में तुम पढ़ी, हैं? और गांव से तुम घिनाने लगी। बताओ, गांव से तो सब लोग प्यार करते हैं। मुझे तो गांव बहुत पसंद है, मेरे पास तो कितना भी पैसा हो जाए मैं तो अपने गांव को नहीं छोड़ सकती। अरे अपनी जन्मभूमि कर्मभूमि को कौन भूलता है? और फिर इतना पैसे में पागल नहीं होना चाहिए गुल्लू कि अपना गांव ही भूल जाओ, कि कभी-कभी जमी में पैर रखती हो, कब तक नहीं रखोगी बताओ? हम्म? कहना नहीं चाहिए, छोटी बहन हो तुम मेरी। हम्म? ये बताओ, मिलना तो तुम्हें मिट्टी में ही है। बताओ बताओ, मुझसे मिलने आई हो और ऐसी बातें करवा रही हूँ मैं। देखो तुम्हें बता रही हूँ, तुम्हें ठेस नहीं पहुँचा रही हूँ, तुम बुरा मत मानना, बताना ज़रूरी होता है। कहते हैं अगर कोई भटक जाए तो उसे सीधे रास्ता लाना चाहिए, इसलिए बता रही हूँ। तो ये वहम अपने दिमाग से निकाल दो, ये गलत चीज़ है। अरे पैसे में इतनी पागल मत हो जाओ गुल्लो, हैं, कि अपना संस्कार ही भूल जाओ, अपनों को भूल जाओ। मैं कौन हूँ तुम्हारी? हूँ, दीदी हूँ। अरे मैं तुम्हारे माँ के समान हूँ, तुम्हें मैंने पाला है, कितनी छोटी थी तुम, तुम्हें पता है? हम्म? जब से तुम्हें ही मैंने पाला है। अब बताओ अपनी दीदी से ऐसी बात करती हो, ये तो गलत बात है ना बेटा।
अरे तो क्या हुआ गांव में पले बड़े हैं, अब मुंबई में तो रहते हैं, पैसा तो है हमारे पास, सारे ऐसो आराम तो है, आपकी तरह तो नहीं है इसके उसके मकान में रहते घूम रहे हैं। बताइए जो आप हमें इतने लेक्चर दे रही हैं।
हाँ वो बात सही है, लेकिन बेटा इसके उसके मकान में भी रह के खुश हैं। कहते हैं ना जब पूरा परिवार साथ में होता है ना तो बहुत अच्छा लगता है, हैं? एक साथ बैठ के ज़मीन में खाना खाओ तो वो सुकून देता है, या तुम्हारी पचास लाख की डाइनिंग टेबल में तुम अकेले बैठ के खाओगी वो शोभा देता है? बताना ज़रा।
दीदी एक बात बोलूं ना, शहरों में ये कोई नहीं देखता है, सब अपना अपना देखता है। यहाँ सिटियों में ना किसी को किसी से ना मतलब है, ना किसी के पास इतना टाइम है कि एक साथ बैठ के खाना खा ले। ये तो गांव में रह, होता है कि किसी के पास कोई काम नहीं होता है तो एक जगह झुंड मार के बैठे रहते हैं, हैं, फर्जी की बातें करते हैं, यहाँ की वहाँ की, हैं, दुनिया भर का दिमाग लड़ाते हैं। सबसे सुकूनदायक शहर ही है।
ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है? और ये अपने दिमाग से ये वाला कीड़ा निकाल दो गुल्लो, पागल हो, अपने ही काम आते हैं। लाख शहर में रहती हो माना, लेकिन ये जो बातें कर रही हो ये अब दोबारा मत करना, ये सबसे गलत है। कोई साथ नहीं देगा तुम्हारा जिससे ऐसी बातें करोगी। ये लोग ओछे लोग बात करते हैं जिनकी बुद्धि नहीं होती, जिनके पास पैसे का घमंड होता है। यह घमंड ज़्यादा दिन नहीं चलता है, समझ में आया?
अरे हम गरीब हैं तो क्या हुआ? हुँ? हमारी भी बहू मुंबई में रहती है एक, पता है तुमको? हुँ? मेरा बेटा वहीं नौकरी करता है, वो भी ऐसी बातें नहीं करती है। यहाँ आती है तो हमारे हिसाब से चलती है। इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो भी आके कहते अरे मैं मुंबई रहती हूँ, कभी कभी ज़मीन में पैर रखती हूँ। तो ये गलत है। हुँ? जो गांव से जुड़ के नहीं चल सकता वो कहीं नहीं चल सकता, इतना याद रखना। ज़्यादा पैसे के उसमें मत भूलो। चलो ये सारी बातें छोड़ो, इन बातों में कुछ नहीं रखा है, ठीक है। और बताओ, चाय पियोगी या कॉफ़ी?
यहाँ कॉफी? आप लोगों के पास कॉफी वॉफी है भी या फिर ऐसी बातें मार रही हो?
अरे गुल्लू, गरीब है तो क्या हुआ, अपनी बहन के लिए इतना भी नहीं कर सकते क्या? अरे माना कि हम गांव वाले हैं, कॉफ़ी पीते नहीं हैं, अब इतना पैसा हमारे पास नहीं है, तो क्या अपनी बहन को कॉफ़ी पिला नहीं सकते? तुम हुक्म तो करो, क्या पियोगी? अरे दीदी ना पिलाए तो बताना।
वाह क्या बात है, बातें तो बड़ी बड़ी मारती हो दीदी। जरा दिखा भी दो कॉफी कहाँ रखी है। चलो ये मत दिखाओ, खाओ मत, यही बता दो कॉफी होती कैसे कलर की है, यही बता दो जरा हमें। अरे मुझे ना इसीलिए गाँव पसंद नहीं है, देखो कितने कुत्ते भूक रहे हैं बाहर, ये सब मुझे कतई पसंद नहीं है।
अच्छा, गांव से ज़्यादा तो शहरों में लोग कुत्ते पालते हैं घर के अंदर, तब कैसा लगता है? वो नहीं भौंकते क्या? और हाँ, क्या कह रही थी तुम, कॉफ़ी? कॉफ़ी का कलर बता दूँ? कॉफ़ी नहीं जानती हूँ मैं। <laughs> कोई बात नहीं, ना जानने दो। तुम्हें कॉफ़ी पीनी है बताओ, कौन सी पीनी है? दूध वाली पीनी है, ब्लैक पीनी है, कौन सी पीनी है बताओ।
मैं तो ब्लैक कॉफी पीती हूँ, दूध दूध वाली नहीं पीती हूँ, क्योंकि मैं फिट रहना पसंद करती हूँ। मोटापा मुझे कतई पसंद नहीं है आपकी तरह। एक, एक किलो मांस इधर से लटक रहा है, एक किलो मांस इधर से लटक रहा है, छी मुझे तो बड़ा घिन आता है ऐसा शरीर देख के। पता नहीं दीदी आप कैसे रह लेती हो। अरे थोड़ा योगा योगा किया करो, हैं, एक्सरसाइज किया करो, जिम विम ज्वाइन कर लो। हम्म, इतना मोटापा लेके कहाँ जाओगी?
अरे मेरी छोड़ो, अपनी बताओ। मेरे मोटापे को मेरे पास है, रहने दो। तुम ही फिट रहो, हम गांव वाले हैं, मेहनत करते हैं दबा के और खाते हैं दबा के और प्रभु के गुण गाते हैं।
चलो होगा, वैसे भी मुझे क्या करना है। एक काम करिए, ब्लैक कॉफी मंगा दीजिए मुझे, मैं ब्लैक कॉफी पीती हूँ।
अच्छा ठीक है, मंगाते हैं।
मंगाओगे किससे? खुद ही जाके ले आओ, यहाँ तो कोई दिख नहीं रहा है। वैसे तुम्हारी बहुएं होंगे कहाँ हैं? तीन तीन बहुएं हैं, देख एक भी नहीं रही है। हम्म? वो भी सब मुंबई ही रहती हैं क्या?
अरे नहीं गुल्लो, सब यहीं रहती हैं।
लक्ष्मी बहू, बेटा, जरा ब्लैक कॉफ़ी लेके आना अपनी मौसी सास के लिए।
ओके मम्मी जी, अभी लेके आती हूँ। बर्तन धुल रही हूँ, बर्तन धुल लूँ, अभी आई।
ठीक है बेटा, धुल लो बर्तन जल्दी से फिर लेके आओ। आती है लेके, जब तक और बताओ, मुंबई में सब ठीक है? बच्चे बच्चे सब ठीक है?
हाँ हाँ वहाँ तो सब ठीक है।
चलो बढ़िया है। वैसे गुल्लू, तुम्हारे बाल बहुत सुंदर लग रहे हैं। तुमने ये बाल कहाँ से कटवाए थे?
ओफो, दूर हटो दूर, मुझे टच मत करो दीदी। मुझे ना कोई टच करता है ना तो बहुत गंदा लगता है, दूर हटो दूर।
अरे क्या हो गया? हम तो बालों के लिए पूछ रहे थे।
अरे तो हाँ दूर से भी पूछ सकती थी, हाथ लगाने की क्या ज़रूरत थी मुझे ना। दीदी एक बात बोलूं ना, आप बुरा मत मानना, आपके हाथों से बदबू आ रही है गोबर जैसी।
अरे तो हाँ, बदबू आ रही होगी, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अब काम करते हैं बेटा, तो ज़ाहिर सी बात है बदबू आ ही रही होगी। अभी बरसात का टाइम है तो गोबर वोबर हटाना पड़ता है, तो बदबू तो आ ही रही होगी। लेकिन हमने हाथ तो हम बहुत अच्छे से धुलते हैं, हैंड वॉश से धुलते हैं, अब पता नहीं आ रही होगी, हमें तो नहीं आ रही है। गुल्लू झूठ क्यों बोल रही हो? मेरे हाथों से कहाँ बदबू आ रही है? बताओ, अपनी दीदी को बदनाम कर रही है, कैसी बहन है मेरी।
हाँ हाँ ठीक है, तो अपने गंदे संदे हाथ अपने पास ही रखो। और तुम्हारी बहू अभी तक आई नहीं, मर गई क्या?
कैसे बात कर रही हो हैं? चलो ठीक है, हम तक तो ठीक था, हमें बोला तो बोला, बताओ तुम हमारी बहू के लिए ऐसे बोल रही हो? हम्म? अरे काम कर रही है, आ रही है, कोई मर गई जी गई है क्या है?
लीजिए माँ जी कॉफी।
अरे ले आए क्या बना के? मौसी को दे दो अपनी।
लीजिए मौसी कॉफी पी लीजिए। हाँ हाँ ठीक है, थैंक यू थैंक यू. मौसी जी पैर छू रहे हैं। ओहो दूर से दूर से, छूना मत मुझे, छूना मत, दूर से। हाँ ठीक है ठीक है, खुश रहो, बस हटो हटो।
गुल्लू क्या हो गया है तुमको? लक्ष्मी बहू जाओ तुम खाना की तैयारी करो। अच्छा एक बात बताओ, नहा लिया ना? पूजा पाठ हो गई?
हाँ माँ जी नहा लिया, पूजा पाठ हो गई, सब कुछ हो गया है। नाश्ते के एक बर्तन पड़े थे, हमने सोचा धुल लें, फिर खाना की तैयारी करें। तो आपने बोल दिया कॉफ़ी लेके आओ, तो हम बस कॉफ़ी लेके आ गए। बताइए खाने में क्या बनाना है?
देख लो बेटा, जो कुछ रखा वो तो बना लेना।
ठीक है माँ जी।
क्यों कॉफ़ी गुल्लू?
हाँ हाँ पी रहे हैं।
ऐसे गुल्लू एक बात बोलूँ, देखो जितनी बहू मेरी है उतनी तुम्हारी भी है। तुम्हें लक्ष्मी बहू से ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी, ठीक है? एक दिन तुम भी सास बनोगी तब तुम्हें पता चलेगा। और कोई मेरी बहुओं की ऐसी बेइज्जती करे ना, मैं कतई बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ। लाख तुम मेरी बहन हो तो क्या हुआ, वो भी तो किसी घर की बेटी है। हम तो कभी ऐसी बात नहीं करते।
आपकी बहुएं आप ही जैसी हैं, मेरी बहुओं को देखना। हीरोइनें लाऊंगी, हीरोइनें अपनी बहुएं अपने बेटों के लिए।
बोलो, सबकी बहुएं हीरोइनें ही होती हैं, ठीक है?
और हाँ दीदी, मुझे खाना आना मत बनवाना, मैं होटल से खाऊंगी। मैं घर वर का खाना ज्यादा पसंद नहीं करती हूँ।
ठीक है ठीक है, होटल से खा लेना। वैसे भी हमारे पास कुछ है ही नहीं है तुम्हारे लिए। हम तो भैया दाल चावल रोटी मांग मूंग के खा लेते हैं, नहीं मालिक का काम करते रहते हैं, मिल गया तो खा लिया, नहीं तो कोई बात नहीं है। तो तुम्हारे लायक तो हमारे घर में कुछ मिलेगा नहीं, तो तुम होटल में ही खा लेना। अभी तो कॉफ़ी पी लो।
हाँ हाँ ठीक है।